हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel BSc BEd integrated में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम बात कर रहे हैं BSc BEd 2020 के सेशन की। दोस्तों, लास्ट लेक्चर में मैंने BSc BED के तीनों पार्ट के बारे में मैंने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको बताया। दोस्तों, आज मैं उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम सिलेबस को देखेंगे भी आपके जो हिंदी, इंग्लिश सब जो सारे सब्जेक्ट का जो सिलेबस है वो किस प्रकार से रहने वाला है। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूंगा, आप अपने पूरे एग्जामिने एग्जामिनेशन स्कीम को चारों सालों की देखा और सारे पार्ट के बारे में मैंने बहुत सारी जानकारी आपको है वो प्रोवाइड करवाई। दोस्तों आज हम कंप्लीट फर्स्ट जो पेपर आपका रहेगा उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपका आता है जनरल कोर्स में, जो सबसे पहले जनरल कोर्स में आपका रहता है <clears throat> वो रहता है हिंदी। तो बात जब करते हैं जनरल कोर्स जीसी में, जो अपने ग्रुप ए में है, हिंदी आता है, तो हिंदी का सिलेबस हम सबसे पहले देखेंगे। सबसे पहला जो हिंदी में दिया हुआ है कि एक प्रश्न व्याख्या से संबंधित, इसमें दो व्याख्याएं आपकी दी गई होगी, ठीक है, उनमें से कोई भी एक आपको करनी होगी जो दस नंबर की आपकी आएगी, ठीक है। और दो परिचयात्मक प्रश्न पाठ्य पुस्तकों से, यानी कि पंद्रह पंद्रह नंबर के दो प्रश्न आपके जो हैं वो आपकी सिलेबस की जो बुक है उसमें से आएंगे और दो ही व्याख्याएं आपके दस दस नंबर की आने वाली हैं। उसी के अंदर ये जो सिलेबस है यूनिवर्सिटी का है, थोड़ा सा इसमें मिसमैच किया हुआ है, तो कोई बात नहीं, आपको बड़ा बड़ा बता देते हैं। सौ नंबर का रहेगा और यहाँ पे जो है पच्चीस पच्चीस नंबर के दो आपके दो जो बड़ी जो पैराग्राफ है वो आने वाले हैं, ठीक है, पच्चीस पच्चीस नंबर के ये दिया हुआ ऊपर ऊपर पचास नंबर का सीधा ही वो बनेगा आपका। शब्द शुद्धि पाँच नंबर की आएगी, वाक्य शुद्धि आपकी पाँच नंबर की आएगी, परिभाषिक शब्दावली आपकी पाँच नंबर की आएगी, जिसमें अंग्रेजी शब्दों के हिंदी समानार्थिक शब्द जो होते हैं वो पाँच नंबर के आपके आएंगे। संक्षेपण, संक्षेपण जो है वो आपके पाँच अंक का आएगा। एक पल्लवन होता है, पल्लवन भी पाँच नंबर का आएगा। वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द ये भी पाँच नंबर का आएगा। और प्रारूप जिसमें अपने प्रार्थना पत्र, निविदा, परिपत्र, अधिसूचना, ज्ञापन, विज्ञापन, ये पाँच नंबर का, इनमें से कोई भी एक आएगा।
उसके बाद शब्द युग्म जिसमें अर्थ भेद आएगा, ये भी पाँच नंबर का आएगा। और एक आपके निबंध आने वाला है, उस निबंध में आपके दस नंबर का एक निबंध आएगा, काफ़ी अच्छा रहेगा। और आपकी पुस्तकों के बारे में जानकारी दें तो गद्य प्रभा नाम से जो आपकी बुक है, संपादक की नवल किशोर है, प्रकाशक ये सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। पंद्रह रुपये की बुक आती है। और एक कविता के आधुनिक सोपान ये बुक है, ये आती है, इसका मूल्य साढ़े पाँच रुपये है। ये बुक आप परचेज कर लोगे। इन्हीं में से आपका जो है ऊपर मैंने बताया जो आपके ये देखो परिचयात्मक प्रश्न जो दस दस पंद्रह पंद्रह तीस नंबर का मैटर आपको उस बुक बुक में से बनने वाला है। अब बात करेंगे जीसी के English की, तो English में भी सेम टू सेम हिंदी के अकॉर्डिंग रहता है। इसमें कंप्रीहेंशन एंड वोकेबलरी आने वाली दस नंबर की, इसमें आपके सारा कुछ मैटर इसमें वोकेबलरी में लिखा हुआ होगा। बीस नंबर के दस और बीस ये तीस नंबर का हो गया ऊपर वाला। और उसमें तो कंपोजिशन आने वाले हैं जिसमें लेटर राइटिंग आ गया, पैराग्राफ आ गया, रिपोर्ट राइटिंग आ गया, ये दस दस नंबर के आपके तीनों के तीनों आने वाले हैं। चौथा पोर्शन जो रहता है वह रहता है ग्रामर एंड यूज। ग्रामर में सबसे पहले आपके जो है एलिमेंट्स ऑफ सेंटेंसेस ये पाँच नंबर के आएंगे। उसके बाद आएंगे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस पाँच नंबर के, एक्टिव पैसिव वॉइसेस पाँच नंबर के, मॉडल्स आएंगे पाँच नंबर के और डिटरमाइनर्स आएंगे पाँच नंबर के, कॉमन एरर्स इन English ये आपके भी पाँच नंबर के आने वाले हैं। इनके लिए आप बुक परचेज कर सकते हो। एक तो एम के गांधी है, training literacy in the spiritual, ये मतलब कुछ हिंट दी हुई है दोस्तों, ये आपकी बुकें हैं वो लगने वाली हैं, ठीक है। ये कमला देव उपाध्याय वाला ये हो गया, उमा राव आ गया, नीलम शरण गोवर आ गया और वंदना शिवा आ गया और बोमन देसाई आ गया। ये सारे के सारे जो है वो आपकी स्टडी मटेरियल दिया हुआ है, ठीक है। और कुछ रिकमेंडेड बुक के हैं, इनमें से भी आपका मैटर जो है बन सकता है। काफ़ी अच्छे बुक बुक है नीचे दी गई हैं। उसके बाद आपके एनवायरनमेंट का जो पेपर होगा, उस एनवायरनमेंट के पेपर में जी सी टू जो आएगा आपका पचास नंबर का एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट का पेपर आपका दो घंटे का पेपर होने वाला है, जिसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आने वाले हैं, यानी कि एबेस वाले क्वेश्चन इसमें आएंगे। उसके बाद देखिए सबसे पहला जो रहता है importance and scope of environment, यानी कि इसकी पर्यावरण की क्या महत्व है उसके बारे में बताना है। और इसमें पूरा का पूरा लिखा हुआ है यहाँ पे इन्वायरमेंट के स्कोप के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी, natural natural resources and environment management, ठीक है, पर्यावरण के संरक्षण और प्राकृतिक जो पर्यावरण है उसके जो प्राकृतिक स्रोत है उसके बारे में भी ये दूसरा पॉइंट आपके दोनों यूनिट दी हुई है, ठीक है।
और पर्यावरण प्रदूषण sustainable environment of global world आ गया, और उसके बाद मॉडल ऑफ लर्निंग एंगेजमेंट आ गया, और टोटल ये सारे के सारे इसमें प्रैक्टिकम ये सब कुछ लिखा हुआ है। इसमें जो दोस्तों है ना, इन्वायरमेंट के बारे में बेसिक जानकारी आपको है तो आप इस एग्ज़ाम को जो है वो क्लियर कर पाएंगे। दोस्तों अंत में मैं एक दो चार से पाँच लेक्चर में मैं आपको इन्वायरमेंट के कुछ ऐसे मैटर को बता दूंगा जिससे आप है वो इसको क्लियर कर पाओगे, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा आप, ठीक है। एन सी ई आर टी कुछ सजेस्टेड बुक दी हुई है यहाँ पे, एन सी ई आर टी की इन्वायरमेंट एजुकेशन की बुक दी हुई है, वो आप पढ़ सकते हो। इसमें प्लम्बर जोय वाली आगे, शर्मा आर सी वाली, शर्मा आर सी की ये छोटी छोटी बुकें यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवाएगी। यहीं से आपका जो है एन सी ई आर टी से लगभग आपका बनता है। तो इसमें से आपको यही करना है। उसके बाद देखें तो बात करते हैं फिजिक्स की। तो फिजिक्स में जो आपके सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ये तो मैंने बताया था आपको भी तीन तीन घंटे के आपके पेपर होने वाले हैं दो, और एक पाँच घंटे का जो है वो प्रैक्टिकल आपका होगा, जिसमें पचास नंबर का प्रैक्टिकल होने वाला है। यहाँ पे चालीस नंबर का पेपर आएगा, फर्स्ट सेकंड दोनों चालीस चालीस नंबर के पेपर आपके आने वाले हैं। <coughs> उसके बाद आपका जो प्रैक्टिकल होगा, प्रैक्टिकल में आपके वाइवा वाइवा होगा एक तो, और ईच पंद्रह मार्क्स इसमें प्रैक्टिकल के रिकॉर्ड हो गया, टोटल करके पचास मार्क्स होंगे, यानी प्रैक्टिकल के आपके टोटल तीस मार्क्स ही मिलेंगे, और उसमें से दस नंबर वाइवे के होंगे, रिकॉर्डिंग के दस दस नंबर आपके जो वो जो फाइलें वगैरह होंगी जांच करके उनके भी आपको दिए जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं पेपर फर्स्ट जो रिलेटिविटी मैकेनिक्स वाला है, जो कंप्लीट मैं करवा चुका हूँ सारे क्वेश्चन। आप अगर आपने रिलेटिविटी और मैकेनिक्स ऑक्यूलेशन एंड वेव्स के अगर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो वीडियोस में देख लीजिएगा फिजिक्स की प्लेलिस्ट पचास घंटे मैराथन में, उनमें मैं उसमें मैंने सारे जो है वो कंप्लीट करवा दिए हैं। बस यही है, उसमें कंप्लीट दिखवाया है मैंने। रिलेटिविटी हो गया, दूसरा मैकेनिक्स हो गया, और उसके बाद ऑक्सिलेशंस आ गया, ऑक्सिलेशन के बाद कपल ऑक्सिलेशन आ गया, उसके बाद आपके उसके बाद आपके आ गया दोस्तों वेव्स आ गया, और उसके बाद आपकी जो वेव इन मीडिया आ गया, और इसके बाद आ गया एक्सोस्टिक्स ये आ गया, उसके बाद आता है आपका ट्रांसड्यूसर्स, ये सब कुछ इसमें आता है। टेक्स्ट बुक से रेफरेंस के लिए आपको ये कुछ बुक्स यहाँ पे रिकमेंड की गई हैं, इनको आप वो देख सकते हैं। बाकी मैंने आपको कुछ करवाने की जो आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, मैंने कुछ वीडियो सोल्यूशन भी आपको दिया है और क्वेश्चन भी आपको लिखवाए हैं। सेकंड पेपर में दोस्तों मैंने अभी तक नहीं करवाया, इनके क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। सेकंड पेपर जो आपका मैथमेटिकल बैकग्राउंड और progressive of the matter and the elimination waves, ये सब कुछ लिखा हुआ है ना, ये सारा मैं कंप्लीट करवाने वाला। इस टाइम फर्स्ट यूनिट जो रहती है वो स्केलर एंड वेक्टर वाली है, सेकंड यूनिट आपकी इलेक्ट्रिसिटी की डिपेंड होगी, third unit kinetic of moving fields में आएगी, और उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पे आएगी, और पांचवी यूनिट जो है वो प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में आने वाली। तो पाँचों यूनिटें जो मैथमेटिकल पोर्शन में आपके कंप्लीट होगी, सारी मैथमेटिकल है, ठीक है। इसको कंप्लीट करवाया जाएगा। कुछ रिकमेंडेड टेक्स्ट बुक्स यहाँ पे दी हुई है, इनको आप रिकमेंड कर सकते हैं, इनको आप एक बार से देख सकते हैं अगर आपके पास मटेरियल उपलब्ध है, नहीं तो मैं आपके इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों लेबोरेटरी ट्यूटोरियल्स कुछ दिए गए दिए गए हैं और मैं भी कुछ ट्यूटोरियल आपको वीडियोज़ में लेबोरेटरी के बारे में देने वाला हूँ। सेम टू सेम फिजिक्स का जो पैटर्न रहेगा, हम बात करते हैं सीधा उनके पेपर के बारे में। तो फर्स्ट पेपर तो जैसा कि आप जानते हो कि आपका फर्स्ट पेपर जो होगा Chemistry का, वो इनऑर्गेनिक Chemistry का होगा, ठीक है। इनऑर्गेनिक Chemistry का होगा, जिसमें मैंने एक वीडियो डाला है अभी, उस वीडियो में मैंने बताया है कि आपका जो Top 10 क्वेश्चन बताए थे वो इन्हीं में से बताए थे मैंने, ठीक है। इसमें से सबसे पहले आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग आएगा, जिसमें ए पार्ट दिया एटॉमिक स्ट्रक्चर और दूसरा दिया स्ट्रक्चर ऑफ बॉन्डिंग, ये आ गया सेकंड पार्ट। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं, जैसे H two O M O theory आ गई, V S C P R T theory आ गई, N S three H H three O S F four आ गया, सी एल एफ थ्री आ गया, सी एल सी माइनस आ गया, ठीक है। यहाँ पे आपके V C P R T theory सब कुछ इसमें दोस्तों वो दिया गया है, ये सारा कंप्लीट करवाया जाएगा आपको। दूसरी यूनिट तो आपको दिए गए chemistry of main group elements, ठीक है। इसमें से एस ब्लॉक आ गया, पी ब्लॉक आ गया, दोनों के दोनों कंप्लीट करवाए जाएंगे। तीसरा है Chemistry ऑफ नोबल गैसेज, जो आपकी आदर्श गैसें हैं उसके बारे में बताया जाएगा। तीसरी यूनिट है वो आगे आयनिक कंपाउंड, जो आयनिक बन आयनिक तत्व है, बॉन्डिंग और स्ट्रक्चर को समझेंगे, इसे बंद व इसकी संरचना को बताएंगे। उसके बाद इसका ए पार्ट जो है वो आयनिक सॉलिड्स, जिसमें आयनिक स्ट्रक्चर्स आ गई, रेडियस रेडियस इफेक्ट आ गया, कोऑर्डिनेशन नंबर आ गए, limitation of radius ratio rule आ गया वगैरह जो कंप्लीट करवाए जाएंगे। तो दोस्तों चलते हैं उसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए। इसका जो आगे वाला पार्ट रहता है, जैसे स्ट्रक्चर ऑफ आयनिक सॉलिड्स आ गया, उसके बाद वीक इंटरसेक्शंस आ गया, सब कुछ इसमें। चौथी यूनिट आपको एसिड एंड बेस पे कर ये जो है वो बेस पे रहेगी। पांचवी यूनिट रहेगी आपकी chemistry of trans transition elements पे रहेगी। इसमें कंप्लीट आपको chemistry of elements of the second third transition transition series के बारे में कंप्लीट बताया जाएगा, सारी कंप्लीट करवाई जाएंगे, ठीक है।